खबर गढ़वा जिले के भंडरिया प्रखंड के बूढ़ा पहाड़ से है, जहां झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने वो कर दिखाया जो आज तक किसी भी सरकार ने सोचने की हिमाकत नहीं कर पाई थी। जो पहाड़ कुछ माह पहले नक्सलियों का गढ़ माना जाता था, जिसके नाम से लोगों की रूहें कांप जाती थी, जहां अमन चैन सुख समृद्धि की कोई कल्पना भी नहीं की गई होगी, उस डरावने और भयावह बूढ़ा पहाड़ पर मुख्यमंत्री ने घनी आबादी से कई किलोमीटर दूर सुनसान बिहड़ों व जंगलों आच्छादित पगडंडियों, कंदराओं एवं गुफाओं से घिरा झारखंड के भंडरिया प्रखंड के अंतिम सीमा तथा छत्तीसगढ़ के बलरामपुर प्रखंड की सीमा पर अवस्थित बूढ़ा पहाड़ नक्सलियों के कई अमानवीय कायराने कारनामों की वजह से करीब तीस वर्षों से दर्द से कराहता यह पहाड़ माननीय मुख्यमंत्री Hemant Soren और माननीय मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर के सकारात्मक पहल से मानवता को स्थापित करते हुए अमन चैन सुख शांति समृद्धि हेतु विकास के कई प्रारूपों को क्षेत्रवासियों को बूढ़ा पहाड़ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को लेकर करीब एक हजार करोड़ विकास योजना का शिलान्यास किया गया। कई जरूरतमंद लोगों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना, मुख्यमंत्री पशुधन योजना, मातृत्व वात्सल्य योजना, बिरसा आवास योजना, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर योजना, कई गांवों को सौर ऊर्जा से आच्छादित करने सहित विभिन्न योजनाओं के तहत इस पूरे क्षेत्र को विकसित किए जाने की तैयारी कर ली गई है। इस बूढ़ा पहाड़ पर बस एक गांव को शहर से जुड़ने के लिए सड़क का निर्माण भी कराया जाएगा। इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री ने दस हजार करोड़ तक खर्च करने का आश्वासन दिया है। आइए देखते हैं the news revolution संवाददाता की रिपोर्ट।
आज हम लोग एक ऐसे जगह पर आए हैं जहां को लेकर कई लोगों में अलग अलग तरीके के विचार, सोच और नजरिया अपने मन में लिए हुए हैं। बूढ़ा पहाड़। लेकिन ऐसा जगह, ऐसा पहाड़, ऐसा गांव मेरे लिए नया नहीं है। हम भी ऐसे ही पहाड़ों के बीच से निकले हुए एक व्यक्ति हैं। ऐसे ही जंगलों के बीचों बीच, पहाड़ी नदियों के बीचों बीच, जहां सड़क नहीं, जहां सिर्फ पगडंडी ही एक सहारा हुआ करता है, ऐसे ही गांव से हम भी आते हैं। ऐसे पहाड़ों में तो हम लोग पले बड़े हुए हैं।
और हमें गर्व है झारखंड के इस प्राकृतिक सौंदर्य जो भगवान ने हमें नवाजा है, ईश्वर ने हमें नवाजा है। इन्हीं जंगलों से नीलांबर पीताम्बर निकले, ऐसे ही जंगलों से भगवान बिरसा मुंडा निकले, ऐसे ही जंगलों के बीचों बीच से सिद्धू कानू निकले। आज ऐसे ही जंगलों के बीच से आदरणीय दिसम गुरु शिबू सोरेन भी निकले। और आज इसी जंगल को, इसी नदी को, इसी पहाड़ को, यहाँ के गांव को, यहाँ के आदिवासियों को हक अधिकार देना, उनका विकास होना, उनकी जमीनें कोई ना छीने, उनकी पहाड़ें कोई ना छीने, उनकी नदियां कोई ना छीने, इसकी लड़ाई लड़ते हैं। इसी जंगलों से निकले हुए हमारे पूर्वज, जिनको हम जगह जगह पर माल्यार्पण करते हैं, उन लोगों के नाम से कई कॉलेज, स्कूल, संस्थाएं हम लोगों ने बना, बनाई। और आज जिन लोगों को हम सम्मान दे रहे हैं, ये वो लोग जब इस देश को आजाद होने का लोग सपना नहीं देखता था, उससे पहले से हमारे ये पूर्वज हमारी रक्षा की लड़ाई लड़ते थे। तो हमको लोगों ने बताया बूढ़ा पहाड़ के संदर्भ में ऐसा है वैसा है, वहां आज तक कोई आदमी शहर से नहीं गया, कोई नेता नहीं जाता, कोई कार्यकर्ता नहीं जाता। बड़ा विचित्र हमको लगा। हम बोले ये कैसे हो सकता। और उसी दिन हमने कहा कि हर हाल में हम बूढ़ा पहाड़ के गांव में और गांव के लोगों के साथ समय बिताने के लिए जाएंगे, क्योंकि आज कुछ बदलाव हुआ कि नहीं हुआ, लेकिन हमारे उन पूर्वजों की शहादत की ताकत की वजह से आज उन्हीं पूर्वजों का संघर्ष का नतीजा है कि एक संघर्षशील व्यक्ति आदरणीय शिबू सोरेन, जिनको हम गुरुजी भी कहते हैं, उसका बेटा आज इस राज्य का मुख्यमंत्री। यहाँ बहुत सारा बुजुर्ग लोग भी हैं और हमको नहीं लगता है कि आदरणीय दिसोम गुरु शिबू सोरेन जी इन बूढ़ा पहाड़ों में नहीं आए हैं, और वो भी पैदल। लोग हमको बताते हैं, और जब हम उन जगहों को देखते हैं तो बड़ा ताजुब होता है कि आखिर उस समय ये गुरुजी जंगलों में क्या करते थे। हमको लगता है आज आदरणीय दिसोम गुरुजी को इस राज का बूढ़ा बुजुर्ग जो हम लोग के हैं वो लोग तो जानता ही है, यहाँ का नदी नाला पेड़ पहाड़ वो भी उसको चिन्ह गया। और आज उस सपने को थोड़ा हम साकार करने के एक प्रयास हमने शुरू की है। बीस साल में कभी आप लोगों ने गांव में पदाधिकारियों के साथ बैठक करके अपनी समस्याओं का समाधान करते हुए नहीं सुना होगा या अपने जीवन काल में। लेकिन जब सरकार ईमानदारी से आदरणीय गुरुजी के विचारों के बारे में उनको जानकारी मिली तो उस समय बिल्कुल जो आदेश था, देखो और गोली मार दो, उसको हटा करके उनको पुरस्कृत किया गया भारत सरकार के इंदिरा गांधी जी के माध्यम से।
थोड़ा सा उनके साथ शोषण करने वाले जो इस तरीके के लोग होते थे वो लोग थोड़ा डरते थे, और बेचारे हमारे आदिवासियों का शोषण करने के लिए तो लोग घूमता रहता है, ताक लगाए रहता है। पहले का थोड़ा शोषण अलग तरीके का होता था, आज का शोषण अलग तरीके का होता है। उन पूर्वजों का संघर्ष, उन पूर्वजों का बलिदान तो हो गया, लेकिन उसका परिणाम क्या हुआ? राज भी हम लोगों को मिल गया, लेकिन राज मिलने के बाद बीस वर्ष हो गए राज मिलने के बाद, आज भी हमारे उन शहीदों का सपना को पूरा होता हुआ हम नहीं देख पा रहे। ये लोग सीधे मुख्यमंत्री कार्यालय से जुड़े रहेंगे। कोई भी दिक्कत होगा, किसी को बीच में फोन करने का जरूरत नहीं है, सीधे मुख्यमंत्री कार्यालय में फोन जाएगा और यहां का काम। हाँ, ये बात जरूर है, कुछ खुराफात लोग यहां का सीधा साधा भोला भाला आदिवासी लोगों का सीधापन का फायदा उठाकर संविधान को चुनौती देते हैं, सरकार को चुनौती देते हैं और खून खराबा का खेल खेलते हैं। आदरणीय दिसंबर गुरु शिबू सोरेन जी गांव गांव, नदी नदी, पहाड़ पहाड़ घूमते थे। खून खराबा करने का कभी भी उन्होंने पाठ नहीं पढ़ाया। सब लोगों को एक साथ चलने का, शिक्षित होने का उन्होंने पाठ पढ़ाया। पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, यही उनका ये था।
कि जैसे हमें आज़ादी मिली थी उन्नीस सौ सैंतालीस में, उस समय जिस तरह से भारतीयों ने खुली हवा में सांस ली थी और कहे थे कि हम आज़ाद हुए, और जिस समय हमारा राज्य अलग झारखंड राज्य बना था, और जो जिन लोगों ने आंदोलन करके पुलिस की लाठियां खाकर, गोलियां खाकर इस राज्य का निर्माण कराया था। उनके साथ साथ पूरे झारखंड की जनता और खास करके हमारे आदिवासी बहुल इलाकों की जनता ने जश्न मनाया था कि हमें अलग राज्य मिल गया, अब हम झारखंडी हो गए और हमें अपना हक अधिकार मिलेगा। मैं दावे के साथ कहता हूं कि जिस दिन इस बूढ़ा पहाड़ को नक्सल मुक्त घोषित किया गया हमारे प्रशासनिक पदाधिकारियों के द्वारा, पुलिस के पदाधिकारियों के द्वारा, इस क्षेत्र की जनता ने जश्न मनाया था, खुली हवा में सांस ली थी और इन्हें लगा था कि अब हम स्वच्छंद हैं और अब विकास हमारे घर तक पहुंचेगी, हमारे गांव टोले तक पहुंचेगी, हमारे पंचायत तक पहुंचेगी, जिसकी शुरुआत आपकी योजना, आपके अधिकार, आपकी सरकार के माध्यम से यहाँ हो चुकी है। विगत, मुझे अगर मैं गलत नहीं हूं तो विगत अठारह दिसंबर या अठारह नवंबर को आपकी योजना, आपके अधिकार, आपकी सरकार कार्यक्रम को लेकर गढ़वा जिले के उपायुक्त महोदय, पुलिस अधीक्षक महोदय, तमाम वरिष्ठ पदाधिकारीगण आपके बीच आए थे और आपके बीच आकर सरकारी योजनाओं की जानकारी आपको देने का काम किया था और उस दिन से निरंतर ये क्रम लागू है।